भारतिये महिला होकी टीम ने इतिहास रच डाला है टोकियो ओलंपिक में महिला होकी के क्वार्टर फाइनल मुकाबले में भारत ने ऑस्ट्रेलिया को एक जीरू से हरा कर सेमी फाइनल में जगा बना ली है ओलम्पिक इतिहास में पहली बार भारतिय महिला होकी टीम सेमी फाइनल में पहुची है भारतिय टीम का विनिंग मुमिन्ट देखकर आपकी आखे भी छलक पड़ेंगी जैसे ही मैच बूरा हुआ और भारत ने जीत दर्ज की सभी औस्ट्रेलिया एकिलारी मैदान पर ही रोनी लगी जबकि भारतिय महिला टीम ने जम कर इस जीत का जश्न मनाया गुर्जीत कौर के गोल और शांदार डिफेंस के दम पर भारतिय महिला होकी टीम ने टोक्यो उलम्पिक के सेमी फाइनल में जगा बनाई है गुर्जीत ने 22 मिनट में पिनल्टी कौर्नर पर यह एहम गोल किया इसके बाद भारतिय टीम ने अपनी पूरी ताकत गोल बचाने में लगा दी जिसमें वास सफल भी रही गोल कीपर सभिता ने बेहतरीन खेल दिखाया और बाकी डिफेंडर्स ने भी उनका अच्छा साथ दिया भारतिय टीम मास्को उलम्पिक 1980 में चौथे अस्तान पर रही थी लेकिन केवल छे टीमों ने हिस्सा लिया था और मैच राउंड रोवीन आधार पर खेले गए थी भारतिय होकी टीम अपने पूल में दक्षिन आपरीका और आयरलेंड को हरा कर चौथे अस्तान पर रही थी जबकि आस्ट्रेलिया टीम अपने पूल में टॉप पर रही थी भारतिय पूरुष टीम पहले ही सेमी फानल में जगा बना चुका है